हलो एवरिवन मैं पूर्वा और जितने भी लोग राची केस डॉक्टर शामा प्रसाद मुखर्जी उनिवर्सिटी जिसे हम लोग पहले राची कॉलिज के नाम से जानते थे इसके फॉर्म का वेट कर रहे हैं रेजवेशन के कोर्सेस के लिए तो आप लोगों के लिए अच् इस है जिसमें कहा गया है इस इस फॉर इंफरमेशन तो आल कंसर्ण डैट अट प्रोसेस अफ़ाइशनल कोर्सेट इस वेबसाइट है तो जितने भी लोग यहां पर वोकेशनल कोर्सेस में लेना चाहते हैं वेदर इट इस ग्रेजवेशन का कोर्स आपका या फिर पीजी तो आपके लिए नोटिस आ गया है तो इसके बात के वीडियो में आपको बता रही हूं अभी आगे इस वीडियो में कंटिन्यू करूंगी कि वोकेशनल कोर्सेस आपका यहां पर यूजी के लिए कौन-कौन सा अवलेबल कि किया गया है लेकिन उससे पहले देखिए स्टार्ट डेट ऑफ अद्मिशन फॉर्म फिलिंग कितना है आपका थर्टी फाइव मंथ 2023 यानि की आपका यह तीस कोई शुरू हो गया जो अभी कंटिन्यू है और लास्ट डेट आपका अद्मिशन फॉर्म का कब है वन वीक तो अभी तो DSPMU दो तरीके से जो है अद्मिशन ले रही है और डारेक्ट खुद का कंड़क्ट एंटरंस भी करवा रही है और डारेक्ट अद्मिशन भी हो रहा है तो आपका जब का रिजल्ट डेक्लियर हो जाएगा उसके वन वीक के बाद में आपका यहां पर लास्ट डेट खतम हो जाएगा तो चलिए बात करते हैं आपके यहां पर कौन-कौन से वोकेशनल कोर्स आपको प्रोवाइड किया जा रहे है तो वोकेशनल कोर्स में देखिए आपका DSPMU म आपका BSC in Computer Application है जो काफी ज्यादा क्रेज में है यूद के बीच में बीच में इसका देखिए इंफरमेशन टेक्नोलोजी है यानि IT उसका इलेक्रोनिक्स है स्कूल आफ एंवर्मेंटल साइंस है माइक्रो बायोलोजी है BSC in Nano Science and Nanotechnology है BBA है आपका जो काफी लोग जो है चू सब्सक्राइब के बाद सकेंड नंबर पर है अच्छी पढ़ाई होती है आपर मास कॉमिनिकेशन का उसके बाद BSC in Fish and Fisheries है इसके अब बात करें आपका PG के कोर्स के लिए तो PG में आपका Masters of Computer Application यानि की MCA है MSC in Information Technology IT LLM है आपका BA है MBA है में में रूरल डेप्मेंट है में में सब्सक्राइब करते हैं यहां पर आपको जाना है फोन के थ्रू या लापी के थ्रू यहां पर आपको यह बगल में देखिए यह यूजर नेम और पासवर्ड मांगा गया है राइट में तो आपने अगर इससे पहले कभी भी अकाउंट क्रिएट नहीं किया है तो आपको इस साइन अप में जाना है साइन अप में जाने के बाद आपको सबसे पहले क्या करना होता है अपना वेडिए हूंड का साइन अप करना होता है ओट मिया को क्या करना होता है लौग इन करना होता है लौग देखिए लेट साइड में लौगिण आपके फर्स्ट डुशह साइन पॉछे जाएंगे तो यहां से आपको सबसे पहले तो सबसे पहले तो साइन अप कर लेगा देखे लिए पके लिए तो यहां पर clear तो नहीं में संग किया गया है लेकिन आलग-अलग कोर्सिस के अलग-अलग आपका फी स्ट्रक्चर होता है जैसे बीजे एमसी आपका मास कॉमनिकेशन में आपका पचीस से तीस अजार में आवरेज बतारी हो इस तरह से लगता है तो आपको फीस तो किसी ओल स्टूडेंट से पूस्टना होगा या फिर कॉलेज आकर पता करना होगा तो यह अभी केवल वोकेशनल कोसिस के लिए जो नॉर्मल कोसिस हैं जैसे हिस्ट्री बायोलोजी वगेरा इसके लिए अभी फॉर्म नहीं आ है जब भी आएगा मैं आपको अपडेट कर दूंगी और कुछ दिक्कत हो तो आप मेरे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो